बुपेश बुपेश बगेल जी, अकिलेश सिंग जी, शकील एमद कान जी, मदन मोहन जहा जी, तारिक अन्वर जी, इम्रान प्रटापकडी जी, गनहया कुमार जी, मुहम्मद जावेद जी, एमद अश्वाक करीम जी, अलायंस के नेता दिबगगर भटचारिया जी, मेभू आलम जी, कुनाल जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सब वरिश्ट नेता, भाई और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार. अभी जब, अकिलेश जी का भाशन चल रहा था, तो बगेल जी ने मुझे चुटकुला सुनाया, आपके स्टेट के आपके चीफ मिनिस्टर के बारे में चुटकुला है, मैं सुना देता हूँ, आपको सुनना है? तो आपके चीफ मिनिस्टर, आपके चीफ मिनिस्टर, गवनर के यहां, स्वेरिंग इन के लिए गए, बड़ा धूम धाम था, वहाँ पे बीजेपी के नेता बैटे थे, गवनर साब बैटे थे, सब मेले बैटे थे, स्वेरिंग इन होती है, शपत लेते हैं चीफ मिनिस्टर का, उनके मंत्री, दो तीन मंत्री भी शपत लेते हैं, खुब तालिया बचती है, और फिर नितीज जी, निकल जाते हैं, वापिस सीम हाउस के ओर चल जाते हैं, गारी में पता लगता है, कि वो अपना शॉल गवनर के घर में छोड़ाए, तो ड्राइवर से कहते हैं भाईया चलो, वापिस चलो, शॉल उठाना है, तो ड्राइवर गारी घुमाता है, गवनर के घर आता है, नितिश्ची निकलते हैं, गवनर के पास जाते हैं, दर्वाजा खोलते हैं, गवनर कहते हैं, भाई, इतनी जल्दी वापिस आ गए, तो यह हालत है बिहार की, थोड़ा सा दबाग पढ़ता है, और यूटर्न ले लेते हैं, दबाव क्यों पढ़ा, क्योंकि भिहार में, हमारे गटबंदन ने, एक बात जनता के सामने रखी है, इस यात्रा में, हम पांच नयाए की बात कर रहे हैं, उनमें से एक नयाए, उसको आप समाजिक नयाए कह दीजिए, उसको आप हिस्सेदारी कह दीजिए, उसको आप भागिदारी कह दीजिए, कि उसके बारे में हम काम कर रहे हैं मैंने पहले बाशनों में कहा है कि इस देश में अलग-अलग वर्ग के लोग हैं पिछ्णी जात के लोग हैं दलित हैं आदिवासी हैं माइनौरिटी हैं जनरल कास्ट के लोग हैं हर समाज में कमजोर लोग हैं ओबीसी समाज देश का सबसे बड़ा समाज है मगर अगर मैं आज आपसे पूछों कि इस देश में ओबीसी समाज की अबादी कितनी है आप इस सवाल का जवाब नहीं दे सकते हैं कि दे सकते हैं कोई नहीं जानता और मैं सिर्फ एक बात आपके सामने रखना चाहता हूं कि आप देश के किसी भी सेक्टर को देख लो कि सरकार की बात करनी है तो मैंने पिछले भाशनों में कहा जो देश की सरकार को चलाते हैं 90 अपसर है आईएस के अपसर है 90 में से तीन OBC वर्क से आते हैं और अगर 90 अपसर पूरे के पूरे बजट के बारे में निन्ने लेते हैं तो ये OBC अपसर 100 रुपे में से पांच रुपे का निन्ने लेते हैं तो सरकार में ना OBC की ना दलित की ना अधिवासी की भागिदारी है सरकार को छोड़िए हिंदुस्तान की सबसे बड़ी 500 कंपनीज को देख लीजे उनकी लिस्ट निकालिए उनके मालिकों के नाम पढ़िए आपको उन नाम में से एक दलित एक आधिवासी एक पिछड़ा नहीं मिलेगा मीडिया को देक लीजिए अख़बारों को देक लीजिए टिवी को देक लीजिए एक मालिक OBC Word दलित वर्ण आपको नहीं मिलेगा रिपोर्टर मिल जाएंगे उनको भी कोने में बेठा रखा है जो उनके दिल में वो बोल नहीं पा रहे हैं मगर सीनियर मैनेजमेंट में और मालिकों में आपको एक OPC एक दलित एक आदिवासी नहीं मिल सकता प्राइवेट एजुकेशन के सिस्टम को देख लीजिए प्राइवेट कॉलेजे उनिवर्सिटीज को देख लीजिए प्राइवेट हस्पताल देख लीजिए एक मालिक आपको OPC दलित आदिवासी का नहीं मिलेगा तो मैं सिर्व यह सवाल पूछ रहा हूँ कि अगर हम समाजिक न्याए की बात कर रहे हैं तो ये तो स्पष्ट है कि हिंदुस्तान के किसी भी सेक्टर में पिछडों को आदिवासियों को दलितों को न्याए नहीं मिल रहा है अब सवाल बनता है पहला कदम क्या होना चाहिए किसी को चोट लगती है पहला काम डॉक्टर कहता है पैर में चोट लगती है पहला काम डॉक्टर कहता है ऐसे करो X-ray जाके कर लो X-ray करने के बाद साफ पता लग जाता है कि हड़ी कहां से तूटी है सही बार मैं सिर्व यह कह रहा हूँ मैं सिर्व यह कह रहा हूँ कि समय आ गया है कि हिंदुस्तान का एक एकसरे हो जाए एक एकसरे हो जाए उसके बाद MRI भी हो सकता है मगर पहले एक एकसरे हो जाए कि इस देश में किसकी कितनी अबादी है लोगों की गिंती हो जाए जेनरल कास्ट के इतने लोग है उसमें से अमीर इतने है OPC जात के इतने लोग है उसमें से अमीर इतने है गरीब इतने है किसान इतने है मजदूर इतने है भूके इतने है आदिवाशी के इतने लोग है इसमें आदिवाशियों में अलग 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 ट्राइब्स के इतने इतने लोग हैं दलित इतने हैं इसमें दलितों में ये अलग अलग लोग हैं ये भूके मर रहे हैं ये मजदूरी कर रहे हैं ये सलक बना रहे हैं बस मैं यही कह रहा हूं समाजिक न्याय का यही मतलब है और समाजिक न्याय का पहला कदम देश का एक्सरे करना है अब बात समझे बात समझे नितीश जी कहां फसे मैं आपको बताता हूं कि मैंने नितीश जी से साफ कह दिया कि देखिए आपको जाती जनगर्णा बिहार में करनी पड़ेगी हम आपको छूट नहीं देंगे और आर्जेटी ने हमने ये काम नितीश जी पर दबाव डालके किया अब क्या हुआ अब दूसरे साइट से प्रेशर आया बीजेपी नहीं चाहती कि इस देश का एक्सरे हो दर्ते एक्सरे से दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा पता लग जाएगा कि कितने ओबीसी हैं कितने दलित हैं कितने आदिवासी हैं बीजेपी ये नहीं चाहती बीजेपी चाहती है कि आपका इधर ध्यान जाए उधर ध्यान जाए आगे पीछे ध्यान जाता जाए मगर समाजिक न्याय पे गल्ती से भी आपका ध्यान ना चला जाए नितीज जी बीच में फस गए और बीजेपी ने उन्हें रास्ता निकलने का रास्ता दे दिया और नितीज जी उस रास्ते पे निकल गए समाजे की नियाए देने की जिमेदारी बिहार में हमारे गड़बंदन की है नितीज जी कि यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे हम अपना काम कर लेंगे मिलके हमारा गड़बंदन यहाँ पे जो करनाय कर देगा यह हुई बात समाजे कि नियाए की अब मैं आपको आर्थिक नियाए की बात करना चाहता हूँ आपने मुझे अभी वो माला दिया मकाने वाला माला उसको लाईए यहाँ ज़रा कहा है वो मैं एक मिनट में आपको आर्थिक नियाए समझाने जा रहा हूँ यह बिहार के मकाने इतने मज़ेदा रही है खा गए हूँगे उनको खा गए देगो का गए लाओ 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 उसको लाओ तोड़ा मज़ा भी आना चाहिए आ रहा है यह आ गया यह देखो कितना सुन्दर मखाने का माला है अब यह देखिए मैं आपको मज़ेदार बात बताता हूँ इसको यह लाइए यह यह दस तकरीबन दस किलों का है ठीक है इसको यह रख दीजिए यह बिहार के गरीब किसानों का खून पसीना है सही बात है यह बिहार के गरीब लोगों ने अपना खून पसीना देकर गंटो पानी में बैठकर यह हमें दिया है दस किलो का है यह आपको मालूम है यह अमरीका में कितने कब इकता है अमरीका में अगर आप इसको बेचोगे जो बिक्रा है अमरीका में यह बड़ा बिक्रा है आज कल वहाँ पे फैशन आ गया है कि मखाना काएंगे बिहार का मखाना काएंगे सबसे पहले उनको मालूम नहीं है यह मखाना कहां से आता है पहली बाद या है, मगर मेरा सवाल आपसे, ये दस किलो की जो माला है, ये अमरीका में कितने रुपे के लिए बिकेगी। चुप हो गए, मैंने नेट पे देखा, अभी देखा, ये माला 15,000 रुपे के लिए अमरीका में बिकेगी। पंद्रा हजार रुपे 10 किलो के लिए अब मुझे बताओ इस में से पंद्रा हजार रुपे में से बिहार के किसान को कितना रुपेया मिल रहा है बिहार का किसान 250 रुपे किलो के बेच रहा है मतलब 2500 रुपे 10 किलो के लिए यह 15,000 रुपे गलती की मैंने यह 15,000 रुपे एक किलो का मतलब यह माला अमरीका में एक लाख पचास हजार रुपे के लिए जाएगा गलती कर दी सौरी एक डेड़ लाख रुपे के लिए ये अमरीका में बिखता है और यहां पे हमारे किसान को 250 रुपए प्रति किलो 2500 रुपए 10 किलो के लिए मैं आप से पूछना चाहता हूँ यह पैसा जा कहा रहा है यह जा कहा रहा है किसके हाथ में जा रहा है यह किसान के हाथ में तो नहीं जा रहा ना तो ये देखिए इसको कहते है आर्थिक अधियाएं और ये हर चीज में हो रहा है जो मेकानिक गारी बनाता है जिसने माइक्रोफोन को आज सुबह ठीक किया मॉबाइल फोन को जो ठीक करता है जूते बनाता है टी शर्ट बनाता है जो भी हाथ से काम करता है उसके साथ हिंदुस्तान में भयंकर अन्याय हो रहा है इसके बारे में कोई बोल नहीं रहा है मैंने आपको बोला कि 10 रुपे 10 किलों की माला अमरीका में एक लाग पचास हजार रुपे के लिए भिक्री है आप हैरान हो गए एक लाग पचास हजार रुपे ये पड़ा हुआ है हमारे सामने इसमें से दो तीन हजार रुपे किसान के जिम में जा रहे हैं क्या यह अन्याय नहीं है सबसे बड़ा न्याय है तो जब हम आर्थिक न्याय की बात करते हैं हम चाहते हैं कि अगर ये एक लाग पचास हजार रुपे की माला है तो कम से कम 30-40 हजार रुपे तो किसान के हाथ जाएं अगर मेकैनिक काम कर रहा है मॉबाइल फोन को कोई ठीक कर रहा है खेत में काम कर रहा है उसको अपनी मेहनत का सई फल तो मिले और जहां भी देखो हिंदुस्तान में मैंने चोटा सो धारन दी आपको जहां भी देखो जो गरीब है कमजोर है हाथ से काम करता है उसको अपनी तपस्या का फल नहीं मिलता देश में तो यह दो बाते मैं आपसे कहना चाहता था एक किसकी कितनी अबादी है ओपीसी कितने धलित कितने आदिवासी कितने और उन में से कितने गरीब हैं कितनों के पास सरकारी नोक्री हैं कितने कंपनी में काम कर रहे हैं देश का एक सरे और दूसरा बहुत महत्वपून सवाल देड़ लाक रुपए के कि माला में से हमारे किसान को ढाई हजार तीन हजार रुपए क्यूं मिल रहे हैं जादा क्यूं नहीं मिल रहे हैं यही दो सवाल हैं हिंदुस्तान के सामने बाकी सब आपके ध्यान को इधर उधर करने की बात है अब आप कहोगे इसमें बिहार का क्या रोल है बिहार को क्या करना है हजारों साल से ये प्रदेश इस देश को समाजिक न्याएं और आर्थिक न्याएं दिखा रहा है सोशल मुवम्मेंट होती है देश जागता है तो बिहार से जागता है गांदी जी के आज हम याद कर रहे है उनकी तपस्या चमपारन में शुरूई हुई थी बिहार में शुरूई हुई थी इसलिए मैं आपको यहां कह रहा हूँ बीजेपी के लोग आपके ध्यान को इधर उधर करना चाहते हैं कि कि वो नहीं चाहते कि आप सबसे जरूरी मुद्दे के बारे में बात शुरू कर दो और दो ही मुद्दे हैं आर्थिक नयाए जो मैंने आपको यहां दिखाया और समाजिक नयाए जिसको मैं एक्सरे कह रहा हूँ और वो भी पहला कदम है भाई और बेनो पिछले साल हमने भारत जोड़ो यात्रा की कन्या कुमारी से हम कश्मीर तक चले समुद्र के टट से शुरू किया चलते गए चलते गए चलते गए हमाले तक चले आप सब हमारे साथ चले थे बीजेपी देश में नफरत और हिंसा फैला रही है इनका लक्ष यही है कि आप हिंसा में नफरत में उलजे रहो एक भाई दूसरे से लड़े और आप आर्थिक और समाजिक नियाय की बात मत करो और भारत चुड़ो यात्रा ने देश में एक नया रास्ता दिखाया यात्रा में बिहार के लोग हमारे साथ चले बिंगॉल के लोग चले और आपने हमें कहा देखिए आप कन्या कुमारी से कश्मीर जा रहे हो बिहार बेंगॉल उत्तर प्रदेश इस में से आप यात्रा क्यों नहीं कर रहे हो बात बिल्कुल सही थी इसलिए हमने मनिपूर से भारत चुड़ो नियाय यात्रा शुरू की मनिपूर से क्यों क्योंकि बीजेपी और आरेसस की विचारदारा ने मनिपूर को जला दिया है सिविल वार का महौल बन गया है लोग मर रहे हैं घर जलाए जा रहे हैं और प्रधान मंत्री आज तक वहाँ नहीं गए मनिपूर में शुरू किया नागा लेंड, अरुनाचल, बिंगोल, असाम और अब हम बिहार आए हैं यात्रा में हम लंबे भाशन नहीं करते पंद्रा बीस मिनट बोलते हैं छे-साथ घंटे आपकी बात सुनते हैं आज सुबह चाय की दुकान में हमने तीन-चार परिवारें के साथ चाय पी उनकी बात सुनी बस में लोग आते हैं, हम पैदल चलते हैं पदियात्रा में चलते हैं, क्यूं? आपके दिल में जो है, वो हम समझना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं हम अपनी मन की बात नहीं रखना चाहते हैं हम आपकी मन की बात सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं और यात्रा में हमने पिछली यात्रा में एक नारा निकाला था नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोलनी है और पिछले दो दिन आपने यात्रा में महबबत की दुकान खोली है इसके लिए दिल से आपका मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ जहां भी हम गए हैं वहां बिहार के युवा माताएं, बहने किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार सब ने यात्रा का समर्थन दिया अपनी पूरी की पूरी शक्ती यात्रा को दी और जितनी भी महबबत दे सकते थे आपने हमें दिया इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ और अंत मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ कि समाजिक नयाए और आर्थिक नयाए से बड़ी कुछ बात नहीं है यही है हिंदुस्तान का भविश्य अगर आप अच्छा चाहते हैं तो आर्थिक नयाए और समाजिक नयाए हिंदुस्तान की जनता को देना ही पड़ेगा आप सब का दिल से धन्यवाद नमस्कार जैहिं पर दो